अगर आप silver micro में शॉर्ट टर्म के लिए trading करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करना चाहिए, कहां पर सेलिंग करना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 29 जुलाई 2023, टाइम हो रहा है दोपहर के एक बज के छह मिनट और आज दिन है Saturday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी silver micro की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे trading की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी trading में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे silver micro की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है अगस्त का। silver micro जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग तिहत्तर हजार नौ सौ उनहत्तर रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है अठहत्तर हजार आठ सौ अट्ठासी रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है सड़सठ हजार छह सौ पचास रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो घटती बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड और सप्लाई, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव और न्यूज, इन सारी बातों का असर silver micro के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट तिहत्तर हजार पाँच सौ दस रुपये, दूसरा सपोर्ट बहत्तर हजार छह सौ बावन रुपये और तीसरा सपोर्ट इकहत्तर हजार छह सौ इक्यासी रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है।
पहला रेजिस्टेंस 74,509 रुपीस, दूसरा रेजिस्टेंस 75,579 रुपीस और तीसरा रेजिस्टेंस छिहत्तर हजार पाँच सौ इक्कीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। वेरी लॉन्ग टर्म यानी मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। शॉर्ट टर्म यानी डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क चार सौ उनसठ रुपये और रिवॉर्ड पाँच सौ चालीस रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस तिहत्तर हजार नौ सौ उनहत्तर रुपये से चार सौ उनसठ रुपये नीचे यानी तिहत्तर हजार पाँच सौ दस रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा चौहत्तर हजार पाँच सौ नौ रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा पचहत्तर हजार पाँच सौ उन्यासी रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा तिहत्तर हजार तीन सौ छब्बीस रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी तिहत्तर हजार पाँच सौ दस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप बहत्तर हजार छह सौ बावन रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क पाँच सौ चालीस रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड चार सौ उनसठ के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस तिहत्तर हजार नौ सौ उनहत्तर रुपये से पाँच सौ चालीस रुपये ऊपर यानी चौहत्तर हजार पाँच सौ नौ रुपये के आसपास सेलिंग करे। टारगेट रहेगा तिहत्तर हजार पाँच सौ दस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा बहत्तर हजार छह सौ बावन रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा चौहत्तर हजार छह सौ छियानवे रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी चौहत्तर हजार पाँच सौ नौ रुपये के आसपास एवरेज करे। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप पचहत्तर हजार पाँच सौ उन्यासी रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। अभी के लिए ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। बाय ऑन डिप्स करके चले, लेकिन स्ट्रीक स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में बाय साइड टारगेट चौहत्तर हजार पाँच सौ नौ और seventy five thousand five hundred seventy nine rupees के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान न हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखे और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करे, उसके बाद ही ट्रेडिंग करे। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूलें ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।